Dhirendra Shastri के बचाव में उतरे लोगों का एक लॉजिक बहुत तगड़ा है और वह यह है कि सनातन धर्म पर लगातार हमला करने की साजिशकर्ताओं का यह एक समूह है। उनका दूसरा आरोप है कि यह जो खुलासा करने वाले लोग हैं या हिंदू धर्म के पाखंड पर जो प्रश्न उठाने वाले हैं, वह क्यों नहीं क्रिश्चियन मुस्लिमों के खिलाफ आवाज़ उठाते हैं, जबकि उनके धर्मों धर्मों में भी पाखंड है। तीसरा सवाल वह यह उठाते हैं कि यह हिंदू धर्म पर एक विशेष तरह का प्रायोजित हमला है, जिसके लिए यूट्यूब बनाए जाते हैं और दुष्प्रचार का पूरा एक वितंडा खड़ा किया जाता है। जैसा कि आप जानते हैं कि Dhirendra Shastri के पाखंडों के खुलासे की शुरुआत सबसे पहले जनज्वार ने की। ऐसे में जनज्वार की जिम्मेदारी है कि इन प्रश्नों के तार्किक जवाब दिए जाएं, जिससे कि हिंदू धर्म के भीतर जो लोग भी पाखंडियों और चमत्कारियों के जाल में फंसे हुए हैं या फंस रहे हैं, उन्हें मुक्त कराया जा सके। आप सबसे लगातार janjwar media बताता और दावा करता है कि वह अंधविश्वास मुक्त भारत और वैज्ञानिक चिंतन और परंपराओं को आगे बढ़ाने की पत्रकारिता में संलग्न है। ऐसे में हमारी कोशिश होती है कि जो भी पाखंड चाहे हिंदू फैलाएं, मुस्लिम फैलाएं, क्रिश्चियन या सिख फैलाएं या फिर किसी अन्य धर्म और समुदाय या संप्रदाय को मानने वाला व्यक्ति फैलाए, हम खुलासे जारी रखेंगे। उसी खुलासों के तहत जनज्वार ने न सिर्फ Dhirendra Shastri के चमत्कारों पर प्रश्न उठाए, बल्कि उसके साथ-साथ चमत्कार का दावा करने वाले प्रदीप मिश्रा, पंडोखर महाराज और गलत जानकारियां, अवैज्ञानिक जानकारियां प्रसारित करने वाली जया किशोरी पर भी प्रश्न उठाए। इसके अलावा देश भर में तर्कशास्त्री और वैज्ञानिक चिंतन की जो परंपरा है, उसे भी जनज्वार लगातार आगे बढ़ा रहा है। आपको बताते चलें कि पहला साक्षात्कार जनज्वार ने अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति से जुड़े उत्तम जोगदंड का किया। उत्तम जोगदंड ने खुलेआम Dhirendra Shastri के चमत्कारों को चैलेंज करते हुए कहा कि उनकी संस्था 25 लाख रुपए तक का इनाम दे सकती है। इतना ही नहीं, पंजाब की तर्कशील सोसाइटी 1 करोड़ रुपए तक देती है।
ऐसे में इन दावों के बाद जब Dhirendra Shastri के खुलासे राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर होने लगे और जब Dhirendra Shastri के चेले चपाटों और उनके मैनेजमेंट करने वाले लोगों को लगा कि इससे खुलासों से हमारा सच पता चल जाएगा, सच पता चलने के बाद जनता उनके बहकावे में नहीं आएगी, तो उन्होंने दुष्प्रचार का हथकंडा अपनाया। दुष्प्रचार का यह हथकंडा जब Dhirendra Shastri के काम न आया, तब उन्होंने बाकायदा एक वीडियो बनाया जिसमें कहा कि हमारे खिलाफ यूट्यूब बनाए जा रहे हैं और क्रिश्चियन मिशनरीज सनातन धर्म के खिलाफ लगी हैं। सनातन धर्म के खिलाफ क्यों लगी हैं? इसलिए क्योंकि Dhirendra Shastri के खिलाफ साइंटिफिक टेम्पर को प्रचारित प्रसारित करने वाले लोग, वैज्ञानिक चिंतन करने वाले लोग सवाल उठा रहे हैं।
कई जगह हमारे नाम से पुतले फूके जाते, अनशन किए जाते, यूट्यूब पर हमारे नाम से फंडिंग कर करके हमारे खिलाफ चैनल बनाए जाते।
यह बिल्कुल ठीक वैसे ही है जैसे राजनीति शास्त्र में कहा जाता है कि नेता की कुर्सी संकट में है तो देश संकट में है। Dhirendra Shastri के पोल पट्टी जब खुलने लगी और जब उसका खुलासा होने लगा और खुलासे के बाद जब उसके भक्तों में कमी आने लगी तो जाहिर तौर पर बौखला गया। और बौखलाने के बाद आप देख सकते हैं कि janjwar पर हजारों हजार पेड कमेंट हैं और उनके अंधभक्तों के भी कमेंट हैं और उन कमेंट्स के जरिए उन्होंने तरह-तरह की गालियां, धमकियां, जान से मारने की ये सब कुछ कहा। लेकिन janjwar जब नहीं झुका तब जाकर उन्होंने यह प्रोपेगेंडा जारी रखा, लेकिन janjwar अपने खुलासे के कामों को लेकर आगे बढ़ता रहा। उसी बीच अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति से जुड़े श्याम मानव के लोगों की निगाह janjwar के वीडियोज पर पड़ी। janjwar के वीडियो देखने के बाद उन लोगों ने इनको लेकर श्याम मानव से बात की। तर्कशास्त्रियों ने श्याम मानव से कहा कि आप संयोग से नागपुर में हैं और नागपुर में Dhirendra Shastri भी आ रहे हैं और आप चैलेंज करिए। उसके बाद बाकायदा श्याम मानव ने चैलेंज किया। चैलेंज करने के एक प्रोसेस को भी फॉलो किया, लेकिन Dhirendra Shastri ने चैलेंज स्वीकार करने की जगह भागना सही समझा, क्योंकि चमत्कार और पाखंड और मैसेंजर ऑफ गॉड्स के जितने भी तौर तरीके हैं सबके सब इसी बात पर निर्भर हैं कि जनता को ठगने के तरीके से। यहां तक कि सर तर्कशास्त्रियों ने अनेकों बार जिस तरह के करामात Dhirendra Shastri या उन जैसे लोग करते हैं, उनके खुलासे कर चुके हैं। लेकिन देश में चूंकि वैज्ञानिक चिंतन का अभाव है, सरकारें भी पाखंड और चमत्कारों को अपने वोट बैंक के लिए आगे बढ़ाती हैं, इसलिए यह काम सफल नहीं हो पा रहा। लेकिन janjwar आपसे तहे दिल से आपका शुक्रिया भी करता है और आपके सहयोग के लिए, आपके साहस देने के लिए धन्यवाद भी देता है। इसके साथ साथ अपनी जिद पर अड़ा हुआ है कि हम आने वाले समय में लंबे संघर्षों के जरिए भारत में पाखंड का खात्मा करेंगे और एक ऐसे भारत का निर्माण करेंगे जिसमें कि वैज्ञानिक चिंतन हो, जातिवाद न हो और धर्म के आधार पर एक दूसरे से मार काट न मचाई जाए। साथ ही गरीब हिंदू जनता को ठगने का जो ठरकी पना इन बाबाओं और संतों ने गढ़ लिया है, उससे भी मुक्त करना है, क्योंकि लोग अपनी रोजी रोटी बहुत मुश्किल से कमा पाते हैं, मुश्किल से रातों दिन की मेहनत से थोड़ी बचत कर पाते हैं, अपने बच्चों के भविष्य में लगा पाते हैं। लेकिन इन बाबाओं की वजह से लोग भाग्यवादी हो रहे हैं, लोग जो है भगवान भरोसे होते जा रहे हैं, जबकि सरकारी नाकामियों और उनकी लूट पर जो सवाल उठना चाहिए वो नहीं उठ रहा है। और सरकारें जाहिर तौर पर बाबाओं को सिस्टम के एक सेफ्टी वॉल्व की तरह इस्तेमाल कर रही हैं और उनकी कोशिश है कि किसी भी तरह जनता को उल्लू बनाया जाए, लेकिन उन्हें सही सवालों के साथ, सही प्रश्नों के साथ समाज में न आने दिया जाए। जनज्वार जनता की मीडिया।